नमस्कार दोस्तों, आज के डिस्कशन का शेयर है FILATEX FASHIONS LTD. इसके फाइनेंशियल ईयर 2025 के क्वार्टर फर्स्ट के रिजल्ट आ चुके हैं। रिजल्ट के बाद में मैंने एक रिसर्च की, उस रिसर्च को इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचा रहा हूं। वीडियो में शुरू से आखिरी तक बने रहिए, हो सकता है ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। कंपनी 1995 में इनकॉर्पोरेट हुई थी। फेस वैल्यू शेयर का दस रुपये था पब्लिक इशू के टाइम पे। कंपनी मोजे बनाने का काम करती है। ये कंपनी एक फेमस कंपनी है और अपने ब्रांड के साथ में कई मल्टीनेशनल ब्रांड्स के लिए भी मोजे बनाती है। ये फिला के लिए बनाती है, सर्जियो के लिए भी, सर्जियो के लिए बनाती है, एडिडास के लिए बनाती है, वाल्ट डिज्नी के लिए बनाती है और ऐसे और भी कई मल्टीनेशनल ब्रांड हैं जिनके लिए ये मोजे बनाती है। ये इनका खुद का भी ब्रांड है, टस्कनी लग्जरी ब्रांड है इनका मोजे में, और इनका दूसरा ब्रांड है स्मार्ट मैन। इन्होंने वो for all dot com online store brand भी खोल रखा है जिसके थ्रू ये ऑनलाइन भी सेल करते हैं। इन्होंने अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने की सोची है, जो गारमेंट एक्सपोर्ट करने के लिए भी इन्होंने एक कंपनी, एक अलग कंपनी बनाई है, सब्सिडरी बनाई है, जिसके थ्रू ये रेडीमेड गारमेंट्स को एक्सपोर्ट करेंगे। और ये कंपनी इन्होंने दिल्ली में खोल ली है और ये जो मोजे बनाने वाली कंपनी है ये हैदराबाद में है। दोस्तों, ये अपनी कंपनी जो इन्होंने गारमेंट एक्सपोर्ट के लिए खोली है वो दिल्ली में इसलिए खोला है कि रेडीमेड गारमेंट्स के लिए एक अच्छा सेंटर है, वहाँ से एक्सपोर्ट करना भी आसान है। दूसरी बात, इन्होंने जो मोजे वाली कंपनी है जो जिसकी बात अभी चल रही कर रहा हूँ मैं, इसमें भी इन्होंने एक्सपेंशन का प्लान सोचा है कि जो मोजे बनाने की क्षमता है उसको और बढ़ाने के लिए ये काम कर रहे हैं। अभी ये कंपनी हाल में ही न्यूज में थी कि इनकी एक सब्सिडरी है Filatex mines and minerals private limited जो हैदराबाद में है, उसको 661 करोड़ का ऑर्डर मिला है। एच डी बी सी कंपनी है रिपब्लिक ऑफ गुयाना की, तो उससे सात साल में इनको ऑर्डर पूरा करना है और 661 करोड़ का ऑर्डर मिला है। ये कंपनी FILATEX FASHIONS LTD की सब्सिडरी है, तो इसे इस FILATEX FASHIONS LTD की भी शेयरों की वैल्यू अनलॉक होगी और इससे इस कंपनी को भी फायदा होगा।
दोस्तों, पिछले पाँच सालों के रिवेन्यू और प्रॉफिट लॉस की अगर बात करें तो 2020 में कंपनी ने अट्ठावन करोड़ का रिवेन्यू जनरेट किया, एक करोड़ का प्रॉफिट था। 2021 में 17 करोड़ का रिवेन्यू और प्रॉफिट जीरो। 2022 में 115 करोड़ का रिवेन्यू, प्रॉफिट 3 करोड़। 2023 में एक करोड़ का रिवेन्यू, प्रॉफिट 12 करोड़। 2024 में 171 करोड़ का रिवेन्यू, 9 करोड़ का प्रॉफिट। ईपीएस की बात करें तो 2020 में जीरो पॉइंट जीरो सेवन, फिर पॉइंट जीरो वन, फिर पॉइंट थ्री, फिर वन पॉइंट टू थ्री, फिर zero point zero five. Debt to equity की बात करें तो 2020 में जीरो, इक्कीस में जीरो, बाईस में पॉइंट फाइव, तेईस में पॉइंट सेवन एट और चौबीस में काफ़ी कम किया इन्होंने कर्ज और डेट टू इक्विटी का रेशियो ले आए हैं 0.02, लगभग कर्ज मुक्त हो गई है कंपनी। अब पिछले पाँच सालों के रेवेन्यू की फिगर पे एक नज़र डालते हैं। अट्ठावन करोड़ 2020 में, 2024 में 171 करोड़, लगभग लगभग तीन गुना। रिवेन्यू 2020 में 1 करोड़, 2024 में 9 करोड़। रिवेन्यू में भी ग्रोथ दिखा पिछले पाँच सालों में। 2020 में जो अट्ठावन करोड़ रिवेन्यू था, फिर 2021 में चूंकि कोविड का टाइम था तो घट के 17 करोड़ रह गया, फिर 2022 में 115 करोड़, फिर एक फिर 171। तो 2021 की को अगर थोड़ा अलग कर दें तो रिवेन्यू हर साल बढ़ा है। प्रॉफिट की बात करें तो 2021 की में रिवेन्यू नहीं हुआ तो प्रॉफिट भी नहीं है। तो अगर 2020 पे 1 करोड़ का प्रॉफिट था तो 2022 में 3 का था, फिर 2023 में तेरह बारह करोड़ का था, फिर 9 करोड़ का। तो 2024 में प्रॉफिट जरूर कम है लेकिन रिवेन्यू में ग्रोथ दिख रही है। तो कुल मिला के कंपनी का रिजल्ट 2023 के मुकाबले ठीक है। अगर रिवेन्यू ज़्यादा है तो प्रॉफिट थोड़ा कम हुआ, बट रिवेन्यू बढ़ना बहुत ज़रूरी है। प्रॉफिट थोड़ा कम इसलिए भी हुआ होगा क्योंकि इन्होंने कर्ज को काफ़ी कम किया है और इस कंपनी ने अपने रिजर्व में जो पिछले साल 2023 में 34 करोड़ था उस रिजर्व को काफ़ी बढ़ाया है, जो आगे मैं बताऊंगा। तो रिजर्व में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है, कर्ज को कंपनी ने कम किया है। हो सकता है कि कर्ज कम करने की वजह से ये प्रॉफिट कम दिख रहा हो, लेकिन कुल मिला के दो, 2023 के मुकाबले 2024 का रिजल्ट शानदार है। अब क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं तो जून 23 के क्वार्टर में 19.12 करोड़ का रिवेन्यू और एक करोड़ उनसठ लाख का प्रॉफिट। सितंबर 23 क्वार्टर में 45.77 करोड़ का रिवेन्यू, एक करोड़ सत्तासी लाख का प्रॉफिट। दिसंबर 23 क्वार्टर की बात करें तो 44.51 करोड़ का रिवेन्यू और दो करोड़ तिरासी लाख का प्रॉफिट। मार्च 24 क्वार्टर की बात करें तो 61.76 करोड़ का रिवेन्यू और दो करोड़ चौवालीस लाख का प्रॉफिट। जून 24 क्वार्टर की अगर बात करें तो 24 करोड़ इक्कीस लाख का प्रॉफिट और एक करोड़ तिहत्तर लाख का, सॉरी चौबीस करोड़ इक्कीस लाख का रिवेन्यू और एक करोड़ तिहत्तर लाख का प्रॉफिट।
तो जून 23 क्वार्टर को जून 24 क्वार्टर से जब कंपेयर करते हैं तो रिवेन्यू में काफ़ी ग्रोथ है, 19 करोड़ से 24 करोड़। प्रॉफिट में भी ठीक ठाक ग्रोथ है, एक करोड़ साठ लाख से एक करोड़ तिहत्तर लाख। कुल मिला के जून 23 क्वार्टर के कंपैरिजन में जून 24 का रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। अब जून 23 क्वार्टर को देख कंपेयर करते हैं सितंबर, दिसंबर और मार्च के क्वार्टर से। तो जून 23 क्वार्टर में रिवेन्यू जनरेट हुआ 19 करोड़ का, फिर सितंबर 23 क्वार्टर में रिवेन्यू जनरेट हुआ 46 करोड़ का, फिर दिसंबर 23 क्वार्टर में रिवेन्यू जनरेट हुआ 45 करोड़ का, फिर मार्च 24 क्वार्टर में रिवेन्यू जनरेट हुआ इकसठ करोड़ का। तो कुल मिलाकर रिवेन्यू जनरेशन में कंपनी हर क्वार्टर में ठीक ठाक काम कर रही है और प्रॉफिट के फ्रंट पे भी कंपनी ने जून 23 में one, one point five nine crore, फिर 1.87 करोड़, फिर 2.83 करोड़, फिर 2.44 करोड़। तो कुल मिला के कंपनी रिवेन्यू के फ्रंट पे भी अच्छा काम कर रही है और प्रॉफिट के फ्रंट पे भी अच्छा काम कर रही है। जून 24 क्वार्टर का रिजल्ट जून, जून 23 क्वार्टर से बेहतर है। अगर ये अगले क्वार्टर में भी कंपनी ने अच्छा रिजल्ट पेश किया, रिवेन्यू और प्रॉफिट में ग्रोथ दिखी, सितंबर 23 के कंपैरिजन में अच्छा दिखा, तो बट नेचुरल है कि कंपनी अगले फाइनेंशियल ईयर में बहुत शानदार रिजल्ट पेश करेगी। लेकिन कंपनी वैसे भी ग्रोथ के लिए एफर्ट कर रही है, तो शेयर की वैल्यू अनलॉक होनी निश्चित है। एफ आई के शेयर 0.2% है, डी आई के शेयर 0% है, पब्लिक के शेयर 75.16% है, प्रमोटर के शेयर 24.82% है, जो कि कम है। डेट टू इक्विटी का रेशियो 0.02 है, जब मतलब कंपनी लगभग कर्ज मुक्त है। रिजर्व और सरप्लस चौदह सौ उनहत्तर करोड़ का है, जो पिछले साल 34 करोड़ का था। तो कंपनी ने सर, रिजर्व और सरप्लस में शानदार इजाफा किया है। कंपनी के ऊपर कर्ज 50 करोड़ का है और कंपनी ने 2221 करोड़ का इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है। तो कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, कंपनी ग्रोथ ओरिएंटेशन में ध्यान दे रही है, कंपनी एक्सपोर्ट, गारमेंट एक्सपोर्ट के क्षेत्र में कदम रख रही है। उसने एक सब्सिडरी बनाई है जिसका ऑफिस दिल्ली में खोला हुआ है और इन्होंने मुंबई में भी एक ऑफिस खोला है ताकि जो है ग्लोबली अपने, अपने प्रोडक्ट को बेच सकें और जल्दी से जल्दी अपने कंपनी को एक्सपेंड कर सकें और रिवेन्यू जनरेट कर सके और प्रॉफिट को बढ़ा सकें। तो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, कंपनी एफर्ट कर रही है, कंपनी उसके लिए गारमेंट एक्सपोर्ट के लिए काम कर रही है, अपने सॉक्स मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की कैपेसिटी बढ़ाने की कोशिश कर रही है, ग्लोबली एक्सपेंड करने के लिए उन्होंने एक ऑफिस मुंबई में भी खोला हुआ है। तो कंपनी अच्छे रिजल्ट पेश करने के लिए पूरे एफर्ट कर रही है। कंपनी के फंडामेंटली स्ट्रांग है और मुझे लगता है कि कंपनी जरूर अपने शेयर की वैल्यू अनलॉक करेगी और शेयर होल्डर्स को फायदा होगा।
दोस्तों, ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो था। इस वीडियो के आधार पर न तो शेयर खरीदें और न बेचें। शेयर खरीदने और बेचने से पहले अपने खुद के रिसर्च करें। उस रिसर्च के लिए मेरे इस वीडियो के रिसर्च का उपयोग करें और उसके बाद में अपने फाइनेंशियल एडवाइजर जो कि सेबी रजिस्टर्ड होगा उससे एडवाइस लें, उसके बाद ही शेयर खरीदें और बेचें। मेरा जो रिसर्च है उससे ये रिजल्ट सामने आ रहा है कि कंपनी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रांग है, कंपनी के पास पैसे हैं, कंपनी कर्ज मुक्त है और कंपनी जो प्रोडक्ट बनाती है वो मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए भी बनाती है और खुद का भी उनका प्रोडक्ट है जो कि लग्जरी ब्रांड भी है और एक नॉर्मल ब्रांड है और ऑनलाइन स्टोर्स भी हैं इनके पास में। तो और ये अपने गारमेंट एक्सपोर्ट के लिए भी एफर्ट कर रही है और ग्लोबली पैड बनाने की कोशिश कर रही है। तो ये निश्चित है कि कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को अपने शेयर्स की वैल्यू अनलॉक करा के फ़ायदा जरूर करवाएगी, ये निश्चित है। जिनके पास शेयर है वो तो बने ही रहे हैं, जिनके पास में नहीं है वो अपनी रिसर्च करें और हमारे रिसर्च का हेल्प लें और उसके बाद में अपने कंसल्टेंट से बात करके ही शेयर को खरीदें या बेचें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि अगला वीडियो जब मैं डालूं तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वीडियो देख के आप कुछ फ़ायदा उठा सकें। एक बार फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।